नमस्कार में प्रियर एंजन और आज की इस एपिसोड में यस बैंक के स्टॉक को डिस्कस करेंगे चुकि 80 करोर के वॉल्यूम के साथ आज इस स्टॉक में लगबग 12% की तेजी दिखी तो आज यस बैंक के अंदर ये 12% के तेजी के जो कारण रहे वो Q1 के अपडेट्स रहे जो ठीक टाक नमबस रहे उसकी अलावे ऐसा ख़बर ट्रेड हो रहा है कि जो यस बैंक इस समय 27-28% होल्ड करती है उसको वो स्टेप को सेल कर सकती है और पहले जो प्रमोटर जो कहा था यस बैंक का कि हम एक नए प्रमोटर के रूप में MD ने जो यस बैंक के काये थे कि हम रुप में दिख सकता है यह कुछ ख़बर है जिसके कारण आग की यह तेजी इस स्टॉक में दिखा और साइध आप अगर मुझे रेगुलर फॉलो करते हैं तो आपको पता होगा कि मैं पिछले कई दिनों से कई मैनों से कह रहा हूं कि टेकनिकली यह कंसोलिडेट फॉर्म में है आगे के ट्रेंड जो इसके डिशिजन डिपेंडेंट है इसके के की युदो के अप्डेट्स के और आज वो दिन है जहां की युदो की अप्डेट्स आते हुए दिखे और यह स्टोक में एक बरितेजी दिखी क्योंग के नंबल कमधी 20 जुलाई को सटर्ड दे को ड टेलिग्राम जो की बिल्कुल फ्री है उसको खुद भी जोईंग करें जो भी आपके कलिक्स डोस्त रिलेटिव जो भी आपके नोन ट्रेडर हैं जो ट्रेडिंग करना चाहते हैं उन जरूर सेखर करें ताकि वह हमारे को फाइंड आउट कर पाएंगे तो स्क्रीन पर चलते हैं और यहां देखेंगे कि यस बैंक में आज की तेजी रही है वह तेजी लगबग लगबग 12 परसेंट की तेजी रही और इस तेजी को अगर मैं आपको मंतली टाइम फ्रेम पर वॉल्यूम देखें तो आज इस स्टॉक में वॉल्यूम लगबग लगबग यहां देखेंगे तो 80 करोर के आसपास का वॉल्यूम है और जो खबर इस स्टॉक में रही थी वो कीवन का अपडेट रहा है और इस कीवन के अपडेट्स को अगर आप देखेंगे तो कंपनी के loan and advance 15% year on year basis पे growth cotton quarter basis पे 0.9% deposit 20.8% growth रहा है year on year basis पे और 0.5% the growth रहा है cotton quarter basis पे 1.1% जो है कासा cotton quarter basis पे गिरा उसके अलावे 26% के कासा जो है वो year on year basis पे बढ़ते दिखे credit deposit ratio और liquidity coverage ratio भी देखेंगे तो काफी improvement होते वे दिखा है और इस समय यहां देखेंगे तो थोड़ा बहुत जो है liquidity coverage ratio जो 30 June 2024 का है वो देखेंगे तो highest टेबर है और credit deposit ratio जो है थोड़ा बहुत वो panic होते वे दिखा यही update सेम कुछ ऐसा ही update समने HDFC bank में देखा जबकि HDFC bank पिटते हुए दिखे और आज 5% की गिराबट रही जबकि उसके MSCI के index में add-on वाली भी news वेट इस भरने वाली भी news आई इसलिए मैं कहता हूँ stock market को stock market भी कहा जाता है सेम न्यूज सेम अलग सेम मतलब एक ही आधार के न्यूज पे दो stock में दो अलग reaction होते हैं जहां आज HDFC bank अगर मैं यहां पर आपको दिखा हूँ यहां देखेंगे यहां देखेंगे 12% बढ़ा है और अगर इसके numbers को भी अगर इसके चार्ट को भी देखें तो यहां एक consolidated zone है यहां देखेंगे इस stock में यह consolidated zone है इसको मैं थोड़ा चेंज करूँ यह consolidated zone है यह false breakout यह भी false breakout अब यहां अगें ब्रेक आउट हुआ है तो पहला target 28 रुपीज 50 पैसे दूसरा target 33 प्लस यह वाला यह दो short to medium term target है और एक बार 33 के level को breakout करें फीड हम 50 70 और 94 जैसे levels में आएंगे टेकनिकली जब तक यह वाला level यानि 22 के level को breakdown नहीं करें बिल्कुल weakness नहीं है overall trend strong है और दूसरी प्रमोटर के रूप में foreign promoter इस company में होते वे दिख सकते हैं ऐसी कुछ authentic news नहीं है लेकि rumors बिल्कुल ऐसे उर रहे हैं और हो सकता है यह news पहले भी आई थी तो इसकी authenticity भी आपको कुछ समय में clear होते वे दिखे तो आई होप यह वीडियो informative रहब थैंक यह वीडियो आपको कुछ इस वीडियो